तो देखिए दोस्तों, बरसात दिनों का हम लोग फल लाए हैं, तो ये कौन सा फल है तो चलो आप लोग को दिखाते हैं दोस्तों। कुछ लोग जानते होंगे और कुछ लोग नहीं जानते भी होंगे दोस्तों। तो ये देखिए आप लोग को हिला हिला के पूरा दिखा रहे हैं। तो सबसे पहले तो हमारे इस तरफ बोलते हैं दोस्तों, इसको कोसम का फल कहते हैं। तो इसी कोसम फल को किस तरह से खाया जाता है और किससे खाया जाता है, चलो आप लोग को दिखाते हैं दोस्तों। ये देखिए, तो देखिए नमक मिर्चा इसके साथ ही बहुत ही टेस्टी, तो इसे इस तरह से खाया जाता है दोस्तों। ये कुछ इमली जैसे आम इस तरह से खट्टा रहता है दोस्तों, और इस तरह से इसे भी खाते हैं दोस्तों। ये छोटा बीज की तरह निकलता है और इसमें कुछ रहता है, तो इसे खाते ही बहुत ही अच्छा लगता है, खट्टा मीठा लगता है दोस्तों ये। तो देखिए नमक और मिर्ची के साथ खाने से और भी इसका स्वाद बढ़ जाता है। ये देखिए बहुत सारा लाए हैं दोस्तों और इसे खा रहे हैं। तो थोड़ा सा खा पाएंगे, बहुत सारा है तो थोड़ा सा और भी किसी को दे देंगे। ये देखिए कितना सारा है। तो हम लोग बहुत देर से खा रहे हैं। तो चलो आप लोग को बताएं ये कौन सा फल है, आप लोग भी जानो कि ये फल कौन सा है दोस्तों। तो इसलिए हम लोग इस वीडियो में आप लोग को दिखाएं। तो देखिए नमक मिर्ची के साथ खाते हुए बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट, खट्टा मीठा रहता है और बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों खाने में। काफ़ी अच्छा लगा हम लोग खाने में, और हम लोग घर बैठ के बहुत ही आराम से खा रहे हैं। ये देखिए, और साक्षी भी खा रही थी, साक्षी चल गए, हम दो लोग खा रहे हैं। तो बहुत सारा बचा हुआ है, इसको हम लोग पानी में गर्म करके भी खाते हैं दोस्तों। तो हम लोग इसी प्रकार से खा रहे हैं, इससे भी अच्छा लगता है। ये देखिए साक्षी आ गई, देख सकते हैं, और खा रही है। ये देखिए वो तो पहले से खा रही है, देखिए कितना सारा खा चुकी है। नीचे में गिरा रही है, खा रही है, नीचे में गिरा रही है, खा रही है, इसी टाइप का लग रहा है दोस्तों। ये देखिए, चलो आप लोग को बहुत ही अच्छा दिखाते हैं, आप लोग हमेशा दिखाएंगे ही रहेंगे। आप लोग भी ऐसे खाए होंगे या फिर आप लोगों के पास होगा या नहीं होगा। तो इसी बरसात में यह फलता है दोस्तों, बरसात में खाने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है, ये खट्टा रहता है ये।
तो देखिए नमक मिर्ची भी ख़त्म होने वाला है और अभी फल तो बहुत ही लगा हुआ है दोस्तों, इतना सारा फल है, खाते खाते तो बहुत ही देर हो जाएगा, लेकिन खा नहीं पा रहे हम लोग। ये देखिए नमक मिर्ची के साथ, और ये देखिए अभी थोड़ा सा और कितना बचा हुआ है ये आप लोग को दिखाते हुए। काफ़ी सारा बचा हुआ है और हवा भी कर रहा है दोस्तों बहुत सारा। ये देखिए नीचे में कुछ गिरा हुआ है, देखिए कितना खाए हुए हैं। ये साक्षी का सब करतूत है दोस्तों, देख सकते हैं किस प्रकार खाए हैं, बीज बीज गिरा हुआ है। ये देखिए तो हम लोग खा नहीं पाए दोस्तों, अब इसे रख देते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो के दोस्तों को बाय बाय।